चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का World Affairs चैनल पर। स्टार्ट करते हैं अपने आज के करंट अफेयर डेली बेसिस पर। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं quick point, organiser, special day, MCQ day, news of the day and PYQs। आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें क्योंकि इस वीडियो का जो पीडीएफ है इसी टेलीग्राम पे आता है। सिक्स एम का वीडियो है, रेगुलर देखें, ज़्यादा बेनिफिट होगा। World Affairs पे आप इसे रेगुलर देखें और ये अपॉर्चुनिटी मिस मत करिएगा। चार हज़ार के आसपास अगर आप सेव करना चाहते हैं, थर्टी परसेंट डिस्काउंट चाहते हैं तो वो आप यूटिलाइज़ कर सकते हैं। आज लाइव अमन कोड यूज़ करके आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। चलिए, पहला आपका करंट अफेयर आज का पोषण अभियान। देखिए, पोषण अभियान जो है हाल फिलहाल में न्यूज़ में सही पोषण देश रोशन, इसका जो है कैंपेन लाइन भी है, तो इसके बारे में पूरा डिस्कस करते हैं। देखिए, रिसेंटली ये न्यूज़ में इसलिए आया है क्योंकि ministry of women and child development के द्वारा और मिनिस्ट्री ऑफ हाइजीन, इन दोनों के कोलैबोरेशन के साथ जो है हाल फिलहाल में 4.37 लाख आंगनबाड़ी सेंटर जो है उन्होंने पोषण वाटिका ओपन करी है। अब ये पोषण वाटिका जो है किसके अंतर्गत बनाया जा रहा है, ओपन की जा रही है पोषण माह जो है इसके अंतर्गत जो इस मंथ में चल रहा है। इसमें बेसिकली पोषण वाटिका में जो भी पोल्ट्री और फ्री लैंड्स हैं वहाँ पे पोल्ट्री फिशिंग यूनिट्स लगाई जा रही है, सो that कि माल न्यूट्रिशन और इन सब चीज़ों पे फोकस किया जा सके। इसको आगे देखने से पहले आज का एक क्वेश्चन जिसको आप कमेंट बॉक्स पे आंसर देंगे, कौन से ब्रिटिश गवर्नर जनरल हैं जिनके समय में इंडिया की कैपिटल कलकत्ता की जगह दिल्ली को बनाया गया था? आंसर कमेंट बॉक्स पे दीजिएगा। चलिए पोषण अभियान के बारे में जानते हैं। देखिए, नेशनल न्यूट्रिशन मिशन जो है इसको लॉन्च गवर्नमेंट के द्वारा आठ मार्च दो हज़ार अठारह में किया गया। अभियान का टारगेट ये है कि जो कि स्टनिंग अंडर न्यूट्रिशन अनेमिया से जूझ रहे हैं बच्चे, वुमेन्स या फिर एडोलसेंट गर्ल, इन सभी का जो है ध्यान रखा जाए और इनका डेफिनेटली इनका रिड्यूस बर्थ वेट जो है वो दो percent, three percent, two percent respectively इस वजह से। अभी पोषण अभियान का ना एक और मिशन स्टार्ट हुआ है, पोषण टू पॉइंट ज़ीरो। अब इसमें क्या किया जा रहा है कि जो पोषण अभियान है उसका कोलेबोरेशन किया गया है बाकी सिमिलर जो है इवेंट्स के साथ, जैसे न्यूट्रिशन प्रोग्राम्स और भी बहुत सारे हैं, उन सभी को एक साथ जो है एक अम्ब्रेला प्रोग्राम में लाया गया जिसका नाम रखा गया मिशन पोषण टू पॉइंट ज़ीरो। ठीक है, तो ध्यान रखिए इसके बारे में। पोषण वाटिका का मैंने अभी आपको डिस्कस कर ही दिया कि एक कॉमन हाउस होल्डर्स जो हैं जिनके पास थोड़ा बहुत भी लैंड है वो जो है आ, कुछ ऐसा कंटेंट उगा सकते हैं, वेजिटेबल्स एंड ऑल या फिर पोल्ट्री फिशिंग एंड ऑल, जिससे जो है न्यूट्रिशन की दिक्कतें जो है कम हो कॉमन फैमिली में। चलिए देखिए दूसरा क्वेश्चन आप सभी के सामने, global clean energy action forum हुआ जिसमें इंडिया ने अपना योगदान दिया। इंडिया का योगदान कुछ इस तरीके से था कि इंडिया ने जो योगदान दिया था उसमें उन्होंने अपनी स्टेटमेंट दी कि जो सस्टेनेबल बायोफ्यूल है ये की रोल प्ले करेगा ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन जो है रिड्यूस करने में। तो ये इंपॉर्टेंट है वैसे। और ये कहाँ पे इवेंट हुआ? ग्लोबल क्लीन एनर्जी फोरम बीस बाईस जो है पिट्सबर्ग जो है पेंसिल्वेनिया में हुआ, यूनाइटेड स्टेट में, जिसमें इंडिया ने भी रिप्रेजेंट किया अपने आप को। आगे बढ़ने से पहले ये क्वेश्चन देखते हैं, high altitude research laboratory India की कहाँ पे लोकेटेड है? इसका क्वेश्चन का आंसर भी आप कमेंट बॉक्स पे दीजिएगा। चलिए इस पूरे इवेंट के बारे में जानते हैं। ये जो पूरा ग्लोबल क्लीन एनर्जी फोरम है ये यूएसए ने पहली बार होस्ट किया है। ठीक है, तो ये एक जॉइंट कन्वेनिंग है थर्टींथ क्लीन एनर्जी मिनिस्ट्रियल की सी एम थर्टीन और सेवन्थ मिशन इनोवेशन मिनिस्ट्रियल की एम आई सेवन की। तो इंपॉर्टेंट इवेंट है, दोनों एक साथ ही हुए हैं, यूएसए के द्वारा होस्ट किए गए। अब क्या इंडिया इसे होस्ट करेगा? Definitely India is also the founding member of clean energy ministerial. तो इंडिया जो है सी एम फोर्टीन को होस्ट करने वाला है बीस तेईस में। आप सभी जानते होंगे ये बीस तेईस में इंडिया जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी भी करने वाला है, तो ये बेंगलोर में होस्ट किया जाएगा, जो सी एम फोर्टीन बीस तेईस में बेंगलोर में इसे होस्ट किया जाएगा। और इस बार का जो सी एम थर्टीन है एम आई सेवन, इसका एक थीम भी रखा गया है। थीम का नाम है रैपिड इनोवेशन एंड डेवलपमेंट, जिसमें बेसिकली इनोवेशन और डेवलपमेंट जो है उसमें फोकस किया जाएगा कि क्लीन एनर्जी टेक्नोलॉजीज कैसे यूज़ की जाए। आज का सवाल देखिए पहला, हाल फिलहाल में किसे जो है आसामी डिक्शनरी हेमकोश जो है दी गई इन ब्रायल फॉर्म, तो ये नरेंद्र मोदी जी को दी गई है। तो किसके द्वारा दी गई पहले तो ये जानते हैं, जयंता बुरहा है और उनके कलीग्स जो हैं उन्होंने नरेंद्र मोदी जी को ये दिया है। ठीक है, ये असामी डिक्शनरी हेमशो हेमकोश जो है ये हेमकोश फर्स्ट असामी डिक्शनरी है, पहली बात तो ये, ठीक है, one of the first Asami dictionary जो कि नाइनटीन सेंचुरी में पब्लिश की गई थी। इवन सर्बानंद सोनोवाल जो हैं, ठीक है, उनके द्वारा भी है इस ओकेजन में पार्टिसिपेट किया गया, तो एक इम्पोर्टेंट इवेंट रहा। तो आप इवर इवन इमेज देख सकते हैं जैसे डिक्शनरी पास ऑन करेगी। और आज का एक और सवाल देखिए, हाल फिलहाल में कौन से फिल्म मेकर हैं जिनको जेसी डैनियल अवार्ड बीस बाईस दिया गया, तो के पी कुमारन है। एक और question, doctor Rajendra Prasad memorial award जो है किस फील्ड से संबंधित है, तो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है, लोक प्रशासन जो है उससे संबंधित है। आज का एक और सवाल देखिए, देखिए सत्येंद्र सिंह लोहिया जो है ना, ये हाल फिलहाल में फर्स्ट स्विमर बने हैं, पैरा स्विमर बने हैं जिन्होंने नॉर्थ चैनल क्रॉस किया है। तो एक बड़ा इवेंट। अब ये किस स्टेट से संबंधित है, ये मध्य प्रदेश से संबंधित है, इनके बारे में जानते हैं, इनके रिकॉर्ड के बारे में जानते हैं। तो इंटरनेशनल दिव्यांगन पारा स्विमर हैं सत्या सत्येंद्र सिंह लोहिया, तो इन्होंने इतिहास बनाया है, नॉर्थ चैनल आयरलैंड क्रॉस किया है, फर्स्ट टाइम एशिया के हैं जो जिन्होंने क्रॉस किया है। तो इनका वर्ल्ड रिकॉर्ड है जो कि 36 किलोमीटर का है नॉर्थ चैनल क्रॉस करने का 14.39 आवर्स में। तो एक बड़ी अचीवमेंट है जो इंडिया ने अचीव करी है यहाँ पे इनके थ्रू। एक और स्पोर्ट्स से संबंधित क्वेश्चन, मिराज अहमद खान कौन से स्पोर्ट्स से संबंधित है, तो शूटर्स हैं ये, शूटिंग से संबंधित हैं। उसके अलावा जो कॉमनवेल्थ गेम हुए थे उसमें फर्स्ट फर्स्ट गोल्ड जो है किसे मिला था, मीराबाई चानू को मिला था, ये भी क्वेश्चन आ सकता है। एक और सवाल देखिए, देखिए आपने सुना होगा नेवी चीफ जो हैं इन्होंने रिसेंटली लॉन्च किया indigenously support vessel I N S Nistar और I N S निपुण, और ये कहाँ से लॉन्च की गई, तो ये विशाखापट्टनम से लॉन्च की गई। इनकी एक खास अहमियत है जो कि हमने इतिहास में 1971 की वॉर में भी देखी थी, जब पाक सबमरीन गाजी जो है इसकी खोज खबर जो है डीएसवी के द्वारा दी गई थी। अब डीएसवी क्या है, ये सारे के दोनों के दोनों जो है डिवाइड डाइविंग सपोर्ट वेसल्स हैं जो कि विशाखापट्टनम में जो है इंडिजिनसली बिल्ट हैं, जहाँ पे स्टेट ऑफ आर्ट इसे लॉन्च किया गया navy chief admiral R Hari Kumar के द्वारा। ठीक है, तो इनका नाम आईएनएस निपुण और आईएनएस निस्तार रखा गया, नेवी में से इंडक्ट किया गया। अब ये जो डाइविंग सपोर्ट वेसल होते हैं ये किसी भी इंटरनल अटैक को जो है बताने में हेल्पफुल होते हैं, तो ऐसा ही 1971 की वॉर में हुआ भी था, तो इनका रिक्वायरमेंट रहता है। उसके अलावा एक और क्वेश्चन, हाल फिलहाल में इंडिया ने डिसाइड किया है कि एक मेगा एरियल वॉरशिप एक्सरसाइज होने वाले पिच ब्लैक ऑस्ट्रेलिया में, इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। उसके अलावा एक्स विन बैक बीस बाईस जो है कौन से दो देशों के बीच में होती है, इंडिया और वियतनाम के बीच में होती है। ये दो क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट। एक और क्वेश्चन देखिए, देखिए अमेज़न ना अपना पहला सोलर पावर प्लांट जो है सेटअप करने वाला है कौन सी स्टेट में, तो राजस्थान में। ये अनाउंसमेंट है कि राजस्थान में हुआ। तो इंडिया पैसिफिक रीजन में अगर देखा जाए तो अमेज़न एक ऐसी कंट्री है, ऐसी कंपनी है जो कि लार्जेस्ट स्केल प्रोजेक्ट बना रही है इसमें। तो इनके तीन प्रोजेक्ट होने वाले हैं, तीनों के तीनों राजस्थान में होंगे, जिसमें 420 मेगावाट का क्लीन एनर्जी पोटेंशियल होगा। तो ये एक अनाउंसमेंट है, ई कॉमर्स अथॉरिटी है जो कि 420 मेगावाट का जो है क्लीन एनर्जी पोटेंशियल के लिए जो है वर्क कर रही है। उसके अलावा देखिए एक और सवाल, मारुति सुजुकी ने इंस्टॉल किया है एशिया का लार्जेस्ट 20 मेगावाट का सोलर प्लांट, कहाँ पे, मानेसर हरियाणा में। इंडिया का जो पहला green solar energy harnessing plant जो है वो कहाँ पे बनाया गया, तो ये सिक्किम में बनाया, इंडियन आर्मी ने बनाया इसे। एक और सवाल देखिए, देखिए कौन से फॉर्मर जज हैं जिनको ना हाल फिलहाल में इसलिए अपॉइंट किया गया है कि वो इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें कुछ फेर बदल ला पाए, अमेंडमेंट कर पाए, तो एल नागेश्वर जो है इन्हें बनाया गया। तो ये एक फेयर चेंजेस लाने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने ही अभी जो है फॉर्मर कोर्ट जज जस्टिस एल नागेश्वर राव को इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन जो है उसमें अमेंडमेंट लाने के लिए जो है एक जो है अनुमति दी है। इसमें एक पूरा बेंच है, डॉक्टर जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ जो है उन्होंने कहा कि ये जो रा, राव जी हैं ये जो है डेफिनेटली एक फेयर प्रोसेस लाने में हेल्पफुल होंगे, है ना। तो इसका एक ब्लूप्रिंट तैयार होना है जो बदलाव लाएंगे 15 दिसंबर 2022 से पहले पहले जो है ब्लूप्रिंट जो है नए चेंज कॉन्स्टिट्यूशन का इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन का वो लाना है और सुप्रीम कोर्ट को दिखाना भी है। चलिए तो एक और सवाल, vice president international chess federation के कौन बनाए गए, तो विश्वनाथन आनंद जी जो है बनाए गए। डेफिनेटली एक बड़ी ह्यूज पोस्ट है, आप इन्हीं को ही मिलनी थी वैसे। पीएमओ के डायरेक्टर अपॉइंट किए गए, किन्हें अपॉइंट किए, श्वेता सिंह जी को।
देखिए कल एक सवाल पूछा गया था, टाइम टेकन जो करता है पेंडुलम एक ऑसिलेशन कंप्लीट करने के लिए उसे क्या कहते हैं। नीतीश के सारे आंसर सही हैं कल के सवालों के, टाइम पीरियड इस क्वेश्चन का आंसर है। आज का सवाल देखिए, दिल्ली और लाहौर की जो एक ऑफिशियल बस सर्विस है उसे किस नाम से जाना जाता है? इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स पे दीजिएगा। टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें, पीडीएफ मैं इसमें शेयर करता हूं बाय द नाइट, और वीडियो का लिंक भी आपको इसी में मिलता है रेगुलर। और सब्सक्रिप्शन का ऑफर मिस मत करिएगा, ऐसी अपॉर्चुनिटी फिर नहीं आएगी। जो थर्टी परसेंट डिस्काउंट है, चार चार हज़ार आप सेव कर रहे हैं, मतलब basically it's a huge discount. Live Aman code से अवेलेबल होगा, तो कोड यूज़ करिए लाइव अमन, और इसी कोड पे आपको अनलिमिटेड एक्सेस मिलेगा, सारे टीचर्स सब कुछ आपको इसी मिलेगा। तो आप इस अपॉर्चुनिटी को मिस मत करना, कोड लगाना लाइव अमन इधर और प्रोसीड टू पे करिएगा आज ही। सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks a lot for watching.